बंस्वार कांधि चुरह विश्व शान्ति के लिए सर्वधर्म संभाव एवं सद्वाव शान्ति करोना पधियात्रा निकाले गई बड़ी संख्या में लोग रही शामल बंसौर कांदी चुरार से विश्व शान्ती के लिए सर्वधर्म संभाव एवं सद्वाव शान्ती करूना पधियात्रा निकाली है जिसमें बंसौर के इंदू-मस्दिम सीकिस्ताई सभी धर्म के लोग शामिल हुए और अपिल की है कि सभी लोग एक दूसरे का सयोग करें भाईचारे के साथ रहे इसके साथ ही मीडिया से चर्चा करते बताया कि जिस तरह से अन्य देशों में जो युद्ध चल रहा उसके बारे में भी बताया लग एक दूसरे के दुश्मन और छोटी बात को लेकर बन जाते के एक विश्व शानती के लिए एक रेली रिका लिजाए और हमारे देश का जो कानून है वो भी महां बूतावास के जरीए हमारी खाबर पहुचा है कि नाहाग बच्चों का कतल किया जा रहा है दार्मी की स्थलों को नुकसान पहुचाया जा रहा है मुकत्त जगाओं को ये जंग रुखनी चाहिए इसकी चान्ती वारता करना चाहिए लड़ने वाले चांद होते हैं नुकसान पुरे शेहर को पुरे मुल्क को जहिलना पड़ता है आपका शुक्त आसे बुल्ला शेहर का जी मनिस्ति शांती सद्भावना की रेली निकाली गई है इसमें सभी संगठोने ने भाग लिया है जिस प्रकार से रावन के साथ इद्ध्य करने से पहले भगवान राम ने अंगत को शांती दूद की रूप में भेजा था और भगवान कृष्ण ने दुर्योधन के सामने खुद शांती दूद की रूप में गए थे शांती की वारता करी थी तो हम लोग भी यह शांती का संदेश दुनिया को देना चाहते हैं कि जंग किसी समस्तिया का हल नहीं है हर समस्तिया का समाधान शांती से वारता करने पर मिल सकता है तो मैं आज सभी को यह संदेश देना चाहता हूँ गायत्री परिवार, ब्रह्मा कुमारीज और अन्य सभी संगतनों के माध्यम से कि हर वक्ती शांती की बात करे और सभी के मनों में दिलों में शांती व्यापत हो जाए एसी सद्वावना है सब के साथ रखे यात्रा हमारी महारणा परताब शुकला चोक से होकर के भारत माधा चोरहा तक आई है इसमें युवा निडर सेवा संस्तान है और मुस्लिम संगतन है मेरा नाम पवन गुपता है गाहत्री परिवार मनसोर से